जाइगो माइकोटीना एकोलोजिकली और एकोनोमिकली इंपार्टन्ट सब्डिवियन है यू माइकोटा का जिसे टू फंजाई भी कहते हैं अंडर जी सी एंसवर्थ सिस्टम आफ क्लासिफिकेशन हम जी सी एंसवर्थ सिस्टम आफ क्लासिफिकेशन को स्टेडी कर रहे हैं तो उसके अंदर जो ग्रूप्स आ रहे हैं हम वन बाई वन उनको डिसकस कर रहे हैं इस व और योक, योक एक वोडन क्रास पीस, वोडन एक इस्ट्रक्चर है that is put on the necks of oxen or horses that is connected to load they are pulling. Zygomycotina या Zygomycotina के members को conjugation fungi भी कहते हैं, क्यों कहते हैं, इस वज़ा से कहते हैं कि Zygomycotina के members ऐसे हाइफे प्रोड्यूस करते हैं, जो हाइफे डिफरेंशियेट होते हैं और गैमीट का काम करते हैं, और उनको गैमिट इंजिया कहा जाता है, वो गैमिट इंजिया आपस में fuse होते हैं और sexual zygo spores बनाते हैं, जो resting zygo spores होते हैं या resting spores होते हैं उनके life cycle में, इस वज़ा से जाइगो माइकोटिना या जाइगो माइकोटा के members को conjugation fungi P कहते हैं, इस वक्त तक 1000 से ज्यादा species रपोर्ट की गई हैं, और वक्त के साथ साथ gradually number of species जो discover होती हैं, रपोर्ट होती हैं या publish होती हैं, वो number increase करती हैं, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस इस टिपिकल स्ट्रक्चर आफ जाइगो स्पोर जो थिक वाल्ड स्पोर होता है, सेक्श्वल स्पोर होता है और इसे रेस्टिंग स्पोर भी कहते हैं, क्योंकि यह डार्मन्ट होता है for some time and then it germinates, इसके बनने का जो प्रासिस है, वो हम आगे चलके उसकी life cycle में, इसके करेंगे, यहां पे आप इस image में देख सकते हैं, कि दो कार्नर्स पे यह गर्मिट अंजिया हैं जो लास्ट साइड स्लाइड में डिसकस की हैं यह गर्मिट अंजिया आपस में fuse होती हैं, तो यह जाइगो स्पोर बनता है धिक वाल्ड सेक्शूल डार्मन्ड इस्पो और जाइगो स्पोर एक distinguishing character है जाइगो माइकोटीना का जाइगो माइकोटीना के members हर जगा पर पाई जाते हैं इस वज़ा से उनके लिए term यूज होता है यूबी क्यूटर्स और वो terrestrial environment में भी मौझूद होते हैं They are abundant in soils or dung या fresh या marine water में भी मौझूद होते हैं They have been found associated with plants, animals, fungi and humans They also survive as parasites on arthropods, plants, other fungal hosts The members of Zygomycotीना are responsible for some destructive plant and human diseases सबसे important बात यह है कि जाइगो माइकोटीना के जो members हैं वो symbiotic association भी बनाते हैं plants के साथ और arthropods के साथ लो अक का ठक्ड़िक ए्यूड़ित